अज सलाम लेकूम वेलकम टू यूरोप जिंदगी और यूरोप जिंदगी में आज हम एक बहुत इंपॉर्टन डॉपिक यो डिसकस करेंगे जो के हैं स्टूरेंट्स के लिए और जो भी पैरिंट्स डिसाइड करें अपने बचों के लिए हैं कि वो पुर्तगाला के स्टड के लिए अप्लाइ करने का वो आपको इस वीडियो में पता चलेगा सो वीडियो को एंट तक दिखिए गा और लाइक कमेंट और सब्सक्राइब जरूर कर दिए चैनल को सो डाट आपको ऐसी इंफॉर्मीटिव वीडियो जो है वो मिलती रहें सो सबसे पहले आपने क्या कर करते हैं और वो को सलेक्ट करने के बाद आप उनके कॉंटेक्स सेक्शन में जाके या उनकी वेबसाइट पे जाके उनकी एमेल एडर्स पे आप एमेल करते हैं कि इस कोर्स में आप इंडॉल होने के बाद आपको कुछ फीस होती है कुछ उनिवर्सटी की इंडॉल्मेंट पीस वो देनी पड़ती है वो जो 100 से 400 योरोस के अराउंड होती है ठीक है और ये क्राइटेरिया होता है इनका कि आप कन्फर्म कर रहे हैं कि आप इस उनिवर्स्टी में आके पढ़ेंगे उसके बाद जब आपको कन्फर्मेशन जो है वो आपकी डीटेल्स लेते हैं पहले डॉकिमेंट्स की और उसके बाद आपको कन्फर्मेशन लेटर जो है वो बेज देते हैं आपकी डॉकिमेंट्स देखने के बाद कि आप इलिजिबल हैं कोर्स के लिए या नहीं और उस बताते हैं कि इस लेटर की साथ और क्या-क्या आपको डॉक्यमेंट्स चाहिए तो जब वो युनिवर्सटी जिस वो आपने सेलेक्ट किया कोर्स के लिए इलिजिबिलिटी और वो लेटर आपको बेचने हैं लेटर बेचने से पहले वो आपसे कुछ फीस भी मांगते जो कि सेमिस्टर फीस होती है और वो आपको पे करनी होती है और वो डिपेंड करता है कि कितने युरोज है वो आपको सेलेक्टर इनिवर्सटी के कोर्स से ही इन्फरमेशन बल जाएगी तो ये दो फीस जब आप पे कर देते हैं और आपको एक्सेप्टंस लेटर मिल जाता है उस documents के लेने के बाद सबसे पहले आपको foreign ministry of affairs से attest करवाना होता है जिसमें आपके educational documents होते हैं जो भी आपने पढ़ाई की है लेकिन अगर आप O-levels के student है Cambridge के already student रह चुके हैं तो फिर आपको इस procedure से गुजरने की जरुवत नहीं है आपको सिर्फ करोना टेस्ट और आपका FRC family registration certificate ये दो चीज़े जो है टेस्ट करवानी होती है वरना आपको educational certificates भी है टेस्ट करवाके और उसके बाद ये file complete करनी होती है और इसके बाद आपको अपना visa form और ये documents लेकर जो appointment होता है वो लेना होता है जो के आप करांची लहुर असलावबाद यह इंडिया यह जिस जगह भी रहते हैं मंदादेश नेपाल यह जिस जगह भी रहते है वहाँ पे आप जो जैरीस की service है उस पे जाके appointment ले सकते हैं call के थू भी और website से भी और फिर यह appointment लेने के बाद आप अपनी फाइल जो है वो जो required आपकी वीजा होता है उसके लिए आप सब्मेट करवा देते हैं और वो सब्मेट करवाने के बाद जिसमें आपको प्लग जाता है पासपोर्ट पे वीजा का इसके बाद आप जो है अपना टिकेट वगेरा जो है वो साथ जो है वो उसकी payment करते हैं ठीक है सो यह basic आज की information थी I hope आपको जो है वो clarity आई होगी और इसके इलावा भी कर कोई information required है तो वो आप comment कर सकते हैं और पूछ सकते हैं अब इसके साथ एक important बात भी करती चानूं कि जो IELTS है क्या वो required है या नहीं सो जो IELTS है English proficiency का test वो आपकी university पेटे पैन करता है कि अगर वो already आपको कोई English course offer कर रही है जो कि इनिवरस्टी स्पर्तगाल में करती है सो फिर आपको जो है वो IELTS की जरुवत नहीं है और जब आपका इंटर्वी होगा embassy में आपके student visa लगने के लिए सो वो आपको बता देंगे ठीक है और अगर वो आपसे IELTS नहीं लेते तो फिर वो आपसे एक placement test लेते हैं वो आपको पर्तगाल आ कर देना होता है ठीक है वो एक basic सा test है वो इतना difficult नहीं होता और उसके साथ वो आपको Portuguese language courses भी offer करते हैं सो आपको यह समझ में आ गया होगा कि क्या IELTS required है या नहीं सो मिलते ही नेक्स वीडियो में इसके साथ चैनल को सब्सक्राइब कर दें और आप